यूपी के मौसम को लेकर बड़ा अपडेट यूपी में लगातार गिर रहा है पारा कानपूर और साहरानपूर में तीन दिग्री पहुचा है पारा उत्र प्रदेश में पहाड़ो जैसी सहर्दी का इसास अभी जो है बना रहेगा अयद भी जो है कोल्डे के साथ दिन की सुवात यहां पर हुई है वही सीतल है जो आज चलने के आसार है वही से तापमान में गिराबाट आएगी प्रदेश में सबसे ठंडा सहर जो है कानपूर और साहरानपूर रहा जहा पर पारा तीन दिग्री के आसपास दर्श किया गया सबसें कानपूर की सर्दी जो है जमु को पीछे चोड़ दिया है जम्मु सिटी कर नियुत दापमान तीन दसनों साथ दिग्री दर्श किया कानपूर का लगा था अर्था अटारे सब्सक्राइब कर चलते यहां पर आगरा में जिरू वीजिबिल्टी कल रही वहराइची कुझ कि कुष्टकुल में 25 मीटर और कानपुल परियाकराज में 50 मीटर लगनओं में 200 मीटर विजी बल्टी रही जब कि ऐव दियमें साधे 4 डिग्री तापमाद आज 120 में तापमाद 9 डिग्री क्या सपास रहा उवह मुस्तमभाग नाच वेकि शेयरों में पुब्लीक ट्रांसपर पढ़ा है कानपूर पहुचने वाली से उड़ान पहुचने वाले पांच प्लाइट विक्रीब एक से दो घंटे रही है पहले कानपूर चैसी के मोसमें गया रहे हैं पांडिया उनके मताविकशन मंदर साहिदपूर उत्रपदेश के चलतार इलाकों में आपर सद्यों में बारिस नहीं होगी लेकिन रात में जो है दोराण नया पठ्ठनडी हवाय चलेगे मत्यम सब्सिक खना को रहें आपर जो है और इसके लबा आगरा फिरुदपूर और मैंटपूरी डबा रोडिया और इसके लबा यहां पर बिजनूर अम्रोहा मुरताबाद रामपूर बरेली साजापूर और आसपास के लागों में सीच लेह चलने की सभावना देताए गई है वज्जिन आलाकों में कोल्डे की सती रहने की बात करेंगे उनकी भी बात करें तो उनमें गोंडा स्रीवस्ती वहराईच लकीमफूर कीरी सितापूर बारावंकी सहरानपूर मुसामली मुझफर नगर मेरट बिजनूर अम्रोहा मुरताबाद रामपूर भरेली पीड़ी पीड़ी संभल और आसपास के लागों उनमाव और लखनो राइबरेली अमीट्री और सुल्तानपूर आकराइट रवा और्या चालोन और हमीरपूर मोबा और जासी और आसपास के लाको में खाने कोरे का अलट जारी किया गया है तो मोसम भाग क्यों से ये अलर्ज जारी किया गया कि आगावदीनों में यूपी में मोसम में जब अस्तबाद लाफ देखने को मिलेगा